कि जो भी है राशिफल हर मास्ट का जो है अपने चलक मत्ति प्रभागर चकवरती चर्मा के आध्यात्मिर चानल के तुरू सब्सक्राइब बता रहा हूं अब यह चानल को सब्सक्राइब लाइक करें और इस चानल के माध्यम के तुरू आप लोग जो है हर मास्ट के सब्सक्राइब नमस्कार आपका पंडित प्रभागर चकरवर शर्मा दोजार चोबीस अक्टोबर मास्ट के राशिफल के प्रिच्छे कारेक्निया स्वागत है अक्टोबर दोजार चौवीस में ग्रहों के अनुसर पहला राशी मेश राशी का पलमदेखेंगे लिए विशेश रूप से मेश राशी के लिए लाबस्थान में शेनी बेठा है और मेश राशी के लिए इस मास में राहु के तु अनुकूल स्थित्यु में रहने के कारण यह अक्टोबर मास मेश राशी के लिए शुबफल देने वाला है मेश राशी वाले इस मास में जो भी कार्याप करना चाहते है उसमें विजय प्राप्त करेंगे आपके हर काम काम्याबी होगी आपको थोड़ा बातों से किसी की कुछ बातों से थोड़ा दुख होने की संभा होना है फिर भी शेनी आपके अनुकूल होना धनष्थान कुटूमपस्थान वाक्षान में गूरू का अनुकूल रहने के कारण और रवी जो है शुबश्चत रोने के कारण आपके हर काम में इस महीने में सफलता मिलने वाला है मेश रासी इस महीने में जो भी कारी करने है उसमें विशेश रूप से शुबफल अधिक है मेश रासी के व्यापारी लोग के लिए ये मास अत्यांत अनुकूल है विद्यादियों को शुबफल मिलने वाला है विशेश रूपसे मेच रास के स्त्री के लिए धनकानक वस्त्वाहनादी की प्राप्ति इसमास में स्पस्ट रूपस में दिख रहा है अगला रासी रुषब रासी रुषब रासी का फ्लव हम देखेंगे रुषब रासी को रुशेपरासी को अक्टोबर दोईजार चोवीस में इस तरीके सिंग्रस्ति थी है जन्म राषी में बहुशुपती का संचार करना। किअ दशमस्तान के सचा रहान के लिए थोड़ा से करणा सामाय के लिए कामों में सब्सक्राइब सब्सक्राइब हर चीजों में थोड़ा सा मेहनत ज्यादा करने की तिती उनको दिख रहा है और जो भी व्यापार है उनको व्यापार में जो भी उनको पैसा हाथ में मिलना है वो थोड़ा सा समय से ज्यादा समय ले लेना समय पर पैसा ना मिलना यह सब चीज उनके ग्रहस्तिती में दिख रह गुरुवार के दिन कोई भी महा विष्टु के मंदिर में विष्टु भगवान की पूजा करें चने का प्रसाद को जो है भगवान को गुरुवार के जिन ब्रहस्पतिवार के दिन भगवान को चड़ा के चने का प्रसाद को जो है बाटना शेनिवार के दिन नवग्रह मंद जाके नवग्रह की पूजा करने से पुरुषब राशी में थोड़ा सा बदलाव आ सकता है उनके चीजों में थोड़ा वॉन्नति हो सकते हैं अगला राशी मिद्वन राशी मिद्वन राशी के लिए में विशेशुरुप से अक्टोबर मास इस प्रकार के ग्रहस्ति है भी नसी को और मिद्वन राशी को कर ना कुछ ना कुछ पैसां की तकलीफ आना दिख रहा है विद्ण राषी को भागि में शेनी अनुकूल रहना और रवी केतु का अनुकोल स्थिती रहना राहु का बल रहने के कारण मिद्वनराशी वृत्ति व्यापार में जो भी कटना ही आते हैं उसको पार कर लेंगे उनको हर चीज में थोड़ा सा उन्नति और थोड़ा सा बढ़ाव इस महिना मिद्वनराशी वर को सपस्ट रूप स दिख रहा है मिद्वनराशी के लोग विशेश रूप से रुत्ति में व्यापार में आगे बनने के लिए और अपनी आपको थोड़ा सा अच्चे जगा में पाने के लिए शिव जी का पूजा रखना चाहिए विशेश रूप से बुदवार के दिन मिद्वनराशी के कर्चा के मामले में अच्यनत स्धा रखना चाहिए जोविए उसके उपर अपना कंट्रोल रखें मिद्वनराशी तोड़ा कंट्रोल में कर्चा करने से सोच के कर्चा करने से उनके लिए जो है यह मास तोड़ा सा सही हो जाएगा कर्चा को रोकने के लिए मिदुन राशी विश्य सुपसे गुरुवार के दिन चना का प्रसाद भोग चड़ाना और उसको बाटना ये सारे चीज़े काम करें अगला राशी करक राशी करक राशी के लिए करक राशी वाले के लिए अस्टमस्ताने में शिनी संचार होना और ब्रहस्पती कभी उतना अनकूल ना होने के करण करक राशी वाले अपना जो भी हेल्थ पॉइंट आफ यू थोड़ा सा आरोग विशे में वो लोग को अपने आपको थोड़ा खाया लगना है गर में कुछ ना कुछ परेशानी आपको यह महने थोड़ा दिक्कत करेगा करक राशी विशेश रूप से तुर्तियस्तान में रवी के दू के संचार होने के कारण उनको अपने भाई बंदू लोगों से कुछ ना कुछ दिक्कत होने की संभावना ज्यादा है करक राशी वाले अधिनी को तिल का तेल से अभिशेग जैसे चीजे करना यह सारे कारी करने से करक राशी को अक्टोबर मास अच्चंत शुबफल मिलने वाला है अगला राशी सिह राशी सिह राशी के लिए दोजार चोबीस अक्टोबर विशेश रूप से मज्यस्तफल मिल रहा है जन्मराशी में रवी का प्रभाव और वाक्स्थान में खेतू का प्रभाव से सिम्मराशी जो भी किसी से बात करते हैं उनसे कुछ जगड़ा होने की संभावना उनको थोड़ा सा क्रोधित में जो जिनका शादी हुआ है उनके हस्बेंट वाइब दोनों के बीच में कुछ जगड़ा होना और परिवार के लोगों साथ तोड़ा दिक्कत होना जहां पर नवक्री कर रहें वहां पर आपको काफी सारे चीजों में तोड़ा दिक्कत है आना सिम्मराशी के लिए करक राशी वाले विशेश रूप से शुबफल पाने के लिए शनीवार के दिन शनी की पूजा करना नवग्र मंदर में जाके इस नीी को तिल का तेल से अभिशेग जैसे करना ये सारे कार्य करने से करक राशी को अक्टोबर मास अच्चिनत्रोपल मिलने वाला है अगला र में रवी का प्रमाओ और व BLACK प्रभाव से G도 बी किसी से बात करते हैं उनको थोड़ा सा प्रिवार में लोगों के साथ जिनका शादी हुआ है उनके husband wife दोनों के बीच में कुछ जगड़ा होना और परिवार के लोगों साथ तोड़ा दिक्कत होना जहां पर नौकरी कर रहे हैं महां पर आपको काफी सारे चीजों में तोड़ा दिक्कत है आना सिमरासी के लिए स्पस्थोस में दिख रहा है स सिमरासी तोड़ा सा विशेश रूप से अक्टोबर मास में सूर्ज बगवान की पूजा करना आधित्य रोधियम जैसे सूर्य आस्टकम जैसे चीज़े पढ़ लेना रविवार के दिन नवग्रह मंदिर जाके नवग्रहों की पूजा करना विशेश रूप से शेनी कि को पर मास थोड़ा सा घ। यह आगी हैं अगला राशी थो कंट्यारासी कहां कंट्याराची के लिए अक्टोबर देजार 24 जो है थोड़ा के कहते से अनुकूल समय बताया जा सकता है क्योंकि कंग्राश जो भी का्रिये कर रहें उसमें आतंक बहुत है बड़ उनको अक्टोबर मास में उसका पहल जरूर मिलेगा वह जो भी कारी कर रहे है उनको विश्च रूप से उसका शुबफल इनाम मिलने का संबावना है पैसाओं के लिए जो भी क्रिया करें उसमें अक्टोबर में शफली कृत हो कन्यारासी के व्यापदी के लिए अक्टोबर मास लाने वाली मास है कज्ड़ासी में घ्ण्रावidyaarty के लिए तोड़ा आरोब की फयामिली परिवारे कुष्यय में अपना खैर रखाना चाहिए तुलारासी अक्टोबर ग्रहाश्थ तितियों के अनुसार उनके इस 27 5 साल के इस तुला राशी के लिए झुती आस्थान में शूक्र का संचार करना लिए अश्टम स्थाज गुरू और शिनी जो है तुला राशि के लिए पंचम स्थान में अनु कुल संचार करने के कारण यह मैना उनको मज्यस्त समय हैं अस्टम गुरु के कारण तुलाराशी वाले अपने आरोग ये परिवार में लोगों के आरोग की स्थितियों की जो है चिंता करनी चाहिए उनको थोड़ा तबियत में कुछ दिक्कत आना कुछ न कुछ अनारोग की संभाव ने भढ़ जाना ये स्थित तु मिल रहा है विद्यार्दियों के लिए तोलाराशी के लिए यह मेना अनुकूल मास है तोलाराशी इस्त्री करें में कुछ शुब फल मिलने का संबावना है अगला राशी रुष्चिक राशी अक्टोबर 2024 अत्ययनत अनुकुल समय चल रहा है रुष्चिक राशी के लिए उनके लिए ड़या का अन्त्य समय होने के के बावजूद भी शिनी चित्रत्तान में थोड़ा दिक्कत्तान में होने के बावजूद भी जन्मराशी में शुक्र और विशेश रूप से रवी और खेतू का अनुकोल स्थिति लाबस्तान में होने के कारण रुष्चिक रासी इस महिने आप एक जगह से दूसरे जगह आ जाने की जो आपकी प्रणा लिका है वो सफली कृत होता है आप जो है विदेशों जाने की जो भी इच्चा हो या आप अपने देश में एक स्थान से दूसरे स्थान जाने की जो भी इच्चा हो पूरी हो जाती है और इस महिने में आपको सुक संतोश सम्रुद्धी मिलता ह Strand करते हैं इस मेरे लिए अनुसार मिलने की संबाँ तरह में जगड ना ना करें यहां आपके लिए सूचे ना करता हूं रुष्चिक राशी विशेश रुप से दुर्गा की पूजा करने से इनको अच्चिंत शुबफल मिलेगा अगला राशी धनू राशी धनू राशी के लिए दोजार चौबीस अक्टोबर मद्यस्त फल है इस मास में आपको विशेश रुप से थोड़ा कटना है परिवार में कुछ ना कुछ समस्या है आपको थोड़ा तकलीत देगा धनू राशी नवरात्रियों में विशेश रुप से अक्टोबर मास में दुर्गा जी का पूजा क करने से शुपफल मिलने की संभावना है थनूर राशी व्यापार लोगों के लिएमास अनुकूल ऐ है फिंतक्री सामने वाले से बात करते हैं उस समय थोड़ा साथ ध्यान से बात करें दनुराशी वाले के लिए वृत्ति वुज्योग व्यापार के लिए यह मास अक्टोबर करने में धनुराशी शूर्जी का उपासना करना गुरुवार के दिन प्रहस्तों से अध्यान शुपफल मिल सकता है अगला राशी मकर राशी दोजार चौपीस अक्टोबर में हैं यह अक्टोबर मास में आपको थोड़ा सा अनुकूल मास है जो भी व्यक्ति इस मास में हेल्थ पॉइंट आफी जो भी दिक्कते जो देख रहे हैं उसमें थोड़ा सा बदलाव आएगी आप जो भी हास्पिटल में जो भी प्रयास करते हैं उसमें तोड़ा शुबफल और मकर राशी के लिए व्यापर में थोड़ा सा बदलाव हैं पैसा के मामले में थोड़ा सा उनके लिए जो भी दिक्कते हैं उनको मैनेज करके बाहर आने के लिए तोड़ा अनुकूल समय हैं Achir crush को चुका कि षुमफल पाने के केलिए शिदी की पू Elliott का कना हनुओ handlar जी से मिवार के दिन मंदिर में तिल का तिources चली जला के शिफिक शिनीप फाला कि पूजा करने अंकि कि स्थी के जो तोड़ा दूर हो जाते हैं अग्ला राचि कुम्ब कुम्ब राशी के लिए दोजार चौबीस अक्टोबर थोड़ा खटिन समय है कुम्ब राशी के लिए विशेश रूप से जन्मशेनी होने के कारण और शुक्र और गुरु जो है तोड़ा अनुकोर स्थिति में रहने के बाद भी जो साड़े साथी का जो जन्मशेनी का प्र बारीवारिक दिक्कतें गोलुको तक्लीफ देंगत कुमबर राशी के लिए पैसों की जो है बहुत तक्लीफ जो है देगहेगी जो बियुद्वत कर रहे रहा है कंवरड़ा कर दिन शिव का आराजना करना शियुद के पूजा कर ने से अच्च्रफफल मिले गा नवग्रह मंदिर जाके शिनी को अभिशेक करना शिनी का पूजा करना कुम्बराशी को शुबफल देगा कुम्बराशी वाले शिनी शिंगापूर जैसे शेत्र दर्शन करने से अतियंत शुबफल मिल सकता है अगला राशी आक्री राशी मेन राशी मेन राशी को अक्टोब केलिए नस्ट उने की संभाला है को जैसे वियापारम में मेरासि तोड़ा संभा तोड़ा संभाल के चलना मेरासि विद्ध्याद्य के यह थोड़ा कटिन समय है मेरा सी वाले उृत्ति युज़ोग व्यापार में सोच समझ के आगे क령 भी बरनाला समझेट की तो पोडर दिंग्हे इस महिने में बढंती समस्वाना है मेरा से वाले से दिक्रावॣ के दिन हनुमा फूजा करना बाला जी पूजा करके अरविवार के दिन नवगरा मंदिट जाके नवगर्ष का Mine करना विशेश रूप से शिनिवार के दिन शिनी की पूजा करके शिनी भगवान को तिल का तेल से अभिशेक करना शिनी शिंगापूर्श जैसे चेत्र दर्शन करने से उनको शुब फल मिलने की संभा होना है मैं पंडित प्रभाकर चकवरति शर्मा चलकमर्ति पंचांग दुर्ट सिद्धांत पंचांग गणित के अनुशार में जो है सबको में चराशी से मेन राशी का जो भी है राशी फल हर मास का जो है राहू के तू और रवी की पूजा करने से अत्यंत शुब फल मिलने वाला है और सिम राशी के लिए यह अक्टोबर मास थोड़ा सा घटिनाएं आगे हैं अगला राशी कंजा राशी के लिए अक्टोबर दोजार चोवीर जो है थोड़ा क्टिन से अनुकूल समय बताया जा सकता है क्योंकि इस कण्या राशी जो भी कारिये कर रहे हैं उसमें आटग बहुत है बट उनको अक्टोबर मास में उसका फल जरूर मिलेगा वो जो भी कारी कर रहे हैं उनको विशेश रूप से उसका शुब फल की नाम मिलने का संभावना है पैसाओं के लिए आप जो भी क्रिया करें उसमें अक्टोबर में सफली कृत हो जाएंगे खन्या रासी के लिए इस मास भोग विशेश रूप से पैसा की धन दान्य जो है मिलने की संभावना अधिक रूपसे हैं कज्या राशी के व्यापारी लोग के लिए अक्टोबर मास बदलाव लाने वाली मास हैं तोड़ा साख कण्या रासी जो भी वुध्योग कर रहे हैं उ है तो लाराती अक्टोबर दोजार चोबह सबीज समय है पर तोलाराशी के Delta मत समय है तो लाड़ाइब केली यृस स्थान में इत करने के कारण यह महिन उनको मज्यस्त समय हैं अस्टम गुरु के कारण तुला राशी वाले अपने आरोग ये परिवार में लोगों के आरोग की स्थितियों की जो है चिंता करनी चाहिए उनको थोड़ा तबियत में कुछ दिक्कत आना कुछ न कुछ अनारोग की संभावने बढ़ जाना ये स्थि रल मिल रहा है विद्यादियों के लिए तुला राशी के विद्यादियों ये मेना अनकुल मास है तुला राचि स्त्री के लिए स्त्री लोगों के लिए जन्मराशी में शुक्र और विशेश रूप से रवी और केतु का अनुकोल स्थिति लापस्तान में होने के कारण रुष्चिक रासी इस महीने आप यह जगह से दूसरे जगह आप जाने की जो आपकी प्रणा लिका है वो सफली कृत होता है आप जो है विदेशों जाने की ज बीच्चा पूरी हो जाती है और इस महीने में आपको सुक्ष शंतोश समृद्धि मिलता है आप जो भी कारते सुकून से काम करते हैं इस महीने लिए रुत्य वुझ्योग व्यापार के अनुसार शुबुफल मिलने की संभाउना है उप जो भी कार करते हैं थोड़ा शुक करें यहां आपके लिए सूचे ना करता हूं रुष्चिक राशी विशेश रूप से दुर्गा की पूजा करने से उनको अच्चिंत शुबभल मिलेगा अगला राशी धनू राशी धनू राशी के लिए दोजार चौबीस अक्टोबर मद्यस्त फल है इस मास में आपको विशेश रूप से थोड़ा कटना हैं परिवार में कुछ ना कुछ समस्या हैं आपको थोड़ा तकलीत देगा धनू राशी नवरात्रियों में विशेश रूप से अक्टोबर मास में दुर्गा जी का पूज से बात करें दनू राशी वाले के लिए यह मास अक्टोबर दोजार चौबीस जो है थोड़ा कटिनाया सामने करने वाला महिना मारा जा रहा है दनू राशी रविवार के दिन सूर्ज का उपासना करना गुरुवार के दिन बुरहस्पदी का पूजा करने से अत्यंत साथ ही के अन्नित्यवागी में हैं एकक्टोबर महास में आपको थोड़ा सा ईकूल महास है जो भी व्यक्तiny इस माश में हेल्ट पॉइंट अफी जुब्य दिक्कते जो देख रहे हैं उसमें तोड़ा सा बदलाव आएगीeg previous अब जो भी हास्पिटल में जो भी प्रयास करते उसमें तोड़ा सा ड़कम मिलेगा और मकर राशी वियापार में तोड़ा सा बदलाव आगी मचर राशी पैसा के इन्ताइस के थोड़ा सा उनके लिए जो भी के दिन शिनी की पूजा करना हनुमान चालिता पढ़ना हनुमान जी का पूजा करने से से जार्ड़ा के दिन मंदिर में जोघाए तिल का तिम चल चल जलाके शरी बच्वाण की पूजाएं अगला राशी कुम्ब राशी के लिए दोजार चौबीस अक्टोबर थोड़ा कटिन समय हैं कुम्ब राशी के लिए विशेश उर्प से जन्म शेनी होने के कारण और शुक्र और गुरु जो है तोड़ा अनुकोर स्थिति में रहने के बाद भी जो साड़े साथी का जो जन्म शेनी का प्रभाव उसके कारण जो भी कारेकर उसमें कटिना हैं समय पे चीजें ना होना समय पे काम ना होना यह स्थिति आपको दिख रहा है कुम्ब राशी के वाले के लिए पैसों के जो है बहुत तकलीफ हैं निए जोबी व्यक्ती उद्योग कर रहे उध्योग में खटिना आया व्यापार में पैससा समय पे ना मिलना त्थित्क्ट है है के स्य को इस महिने में शेनी भागवान की पूजा करके शेनिवार के दिन शियो का करना शिव की पूजा करने से अत्यवय शुपवर्फल मिलता है अगर राशी मीन राशी को मज्यस से थोड़ा कटन फल मिलने कि संभा। मेनराशी साढ़े साती में हैं मेनराशी को कर्जा जाधा व्यापारी के लिए नसट वने की संभा होना है कोट जैसे व्याहारम मेनराशी तोड़ा संभाल के चलना चाहिए मेनरासी विद्यार्दी के लिए थोड़ा कटिन समय है मेरासी वाले वुद्धी वुज्जोग व्यापार में सोच समझ के आगे बढ़ना चाहिए नहीं तो फोड़ा सा दिक्कते इस महिने में बढ़ने की संब्भाव मेरासी वाले शेनिवार के दिन हनुमान जड्यली को पुजा करना अपन बाला जिका पूजा करना तो रभीवार के दिन नवग्रह मंदित जाके का प्रत्प्षिन करना करना विशे कि मैं पंडित प्रभागर चकवर्ति शर्मा के दर्शिद्धान्त पंचांग दशना में सबोस्टाव जो है सबको सुढ़ करें लाइक को और इस चानल के माद्यम के तो आप लोग जो है हर मास के राशिवल पाके उसके अनुसार जो भी खटने आपको और यह उसके लिए जो भी आपको पूजा कर रखने से उसकी फल होगी यह सारे चीजे हम इसके माद्यम से आप पास सकते हैं बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार आपका पंडि प्रभागर्चकरवत श्यर्माद